सर्दियों का मौसम आते ही हेयर फॉल की समस्या बढ़ जाती है, क्योंकि इस समय हम अपने बालों पर कोई भी हेयर पैक नहीं लगा पाते। ठंड लगने का भी डर रहता है और साथ ही साथ हेयर पैक तो चलिए हम लगा भी लें, उसे छुटाना बड़ा कठिन हो जाता है। बहुत ज़्यादा मतलब ठंड के मौसम में हेयर पैक को निकालना कठिन होता है। आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ दोस्तों, जो आपके बालों से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करेगी। बालों में चमक आएगी, बालों की लंबाई दुगनी तेज़ी से बढ़ना स्टार्ट होगी, बाल काले घने और मजबूत होंगे, साथ ही साथ बालों का गिरना टूटना बिल्कुल ही रुक जाएगा। सप्ताह में एक बार बालों में राइस वाटर जरूर लगाएं। इसी तरह से सप्ताह में एक बार आप मेथी का पानी बालों पर जरूर लगाएं। दो चम्मच मेथी लीजिए, पानी में भिगाकर रात भर रखें। सुबह उठकर इस मेथी के पानी को बालों पर जरूर लगाइए। एक ऐसा Hair Growth टॉनिक है जो कि बालों की जड़ों को नरिश करेगा, स्ट्रॉन्ग करेगा, आपका हेयर फॉल कंट्रोल करेगा। चेंज करके लगाएं, ये ना सोचें अरे हम क्या लगाएं। कभी आप फेनुग्रीक वाटर लगाइए, कभी आप राइस वाटर लगाइए। इसके अलावा इन दोनों के साथ ही साथ एक और पावरफुल रेमेडी आपके लिए लेकर आई हूँ दोस्तों, जो कि बहुत बेनिफिशियल होने वाली है आपके लिए। हंड्रेड परसेंट हेयर फॉल रुकेगा, हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम दूर होगी। एक रुई ले लीजिए, इसकी सहायता से राइस वाटर और फेनुग्रीक वाटर को पूरे स्कैल्प पर लगाइए। वीक में दो बार कोई भी Hair Growth टॉनिक लगाना है, कभी राइस वाटर कभी फेनुग्रीक वाटर लगा लीजिए आप लोग, और कभी आप चाहें तो करी लीव्स का Hair Growth टॉनिक भी बालों पर लगाएं। कैसे बनाना है चलिए देखते हैं। सारी चीज़ों को यहाँ पर मैंने चुनकर लिया है, एक एक करके आप देखते जाइए कि ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हमारे बालों के लिए बहुत बेनिफिशियल हैं। उनमें से एक है करी लीव्स, कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ते को खाएं भी, बालों पर लगाएं भी। अगली चीज़ जो कि मैं समझती हूँ जो कि हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारे अच्छे स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, वो है AloeVera. AloeVera, ग्वारपाठा, धृत कुमारी, पुराने समय से ही इसका इस्तेमाल किया आता जा रहा है। आयुर्वेद में महत्व रखने वाली ये जो संजीवनी जड़ी बूटी है, जी हाँ दोस्तों, इसे संजीवनी जड़ी बूटी कहा जाता है। इतने सारे इसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, विटामिन सी होता है, विटामिन ई होता है, बहुत सारे अमीनो एसिड्स होते हैं जो कि हमारे स्किन और बाल दोनों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। गंजे के सिर पर भी बाल उगा देता है AloeVera. एक पत्ती का छिलका उतार लिया है, चाकू से इस तरह से कट का निशान लगा दिया है। अब इस पत्ती को लीजिए, अपने बालों की जड़ों पर हल्का हल्का रगड़िए, हल्का हल्का मसाज करिए, ताकि इस पत्ती का जो जेल है वो आपके स्कैल्प में लग सके। हाँ, पत्ती का इस्तेमाल करने से पहले काटने के बाद आप इसे अच्छी तरह से धो लीजिए, फिर इस्तेमाल करिए। मैंने भी इसे काट कर थोड़ी देर खड़ा करके रखा था, इसका जब येलो सब्सटेंस निकल गया उसके बाद मैंने धोकर पोंछ लिया है। वैसे AloeVera का इस्तेमाल दोनों ही तरह से किया जाता है, छिलके सहित भी किया जाता है और छिलकों को उतार कर भी हम लोग ग्वार पाठा का AloeVera का इस्तेमाल करते हैं। एक लीफ ली है, आज मैंने AloeVera का इस्तेमाल छिलके सहित ही किया है। बहुत से वीडियो में मैं इसका केवल जेल का प्रयोग करती हूँ, परंतु छिलके में भी ढेर सारे विटामिन और मिनरल होते हैं। अब मैंने यहाँ क्या किया है पता है दोस्तों, इस AloeVera में मैंने करी लीव्स को डाल दिया है, इसकी कुछ पत्तियों को डाल दिया है, कढ़ी पत्ता, मीठा नीम। करी लीव्स जो होती हैं दोस्तों, कमज़ोर बालों को मजबूत बनाती हैं। ये दोनों चीज़ें इतनी पावरफुल हैं दोस्तों, जो कि आपके हेयर फॉलिकल में मेलेनिन के उत्पादन को इंक्रीज करेंगी, बढ़ाएंगी। और जब मेलेनिन का उत्पादन बढ़ता है तो बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं, लंबे समय तक बाल काले बने रहते हैं। जिनके शरीर में, जिनके में मेलानिन का उत्पादन कम होता है, उनके बाल उम्र से पहले सफ़ेद होने लगते हैं। तो बालों को काला करना चाहते हैं, घना करना चाहते हैं, तो मेरे इस Hair Growth टॉनिक को ज़रूर लगाएं। इसे बनाना भी आसान है, रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो AloeVera और करी लीव्स को अच्छी तरह से ब्लेंड किया है। ब्लेंड करते समय मैंने इसमें राइस वाटर और फेनुग्रीक वाटर को डाला है। दोनों में से कोई भी वाटर है आप डाल सकते हैं, ताकि ये थोड़ा सा पतला सा बने। बहुत गाढ़ा पैक नहीं लगाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड है। गाढ़ा पैक लगा लेंगे ना फिर निकाल नहीं पाएंगे, टाइम लगता है बहुत ज़्यादा सिर धोने में, इसलिए सप्ताह में एक बार लगाएं, आधे घंटे लगा कर रखें। सभी उम्र वाले इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो छान लीजिए, बिना छाने भी इसे कर सकते हैं, लगा सकते हैं। मैंने इसे बहुत अच्छी तरह से ब्लेंड किया है ताकि टुकड़े ना आने पाए। एक कॉटन ले लीजिए, उसकी मदद से जड़ों से लेकर लंबाई तक लगाना है। देखिए दोस्तों, इतना बढ़िया रिजल्ट मिलेगा ना, आप खुश हो जाएंगे। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है AloeVera. डैंड्रफ, रूसी की समस्या को दूर करता है, हमारे सिर की खुजली को दूर करता है, हमारे स्कैल्प में छुपी हुई गंदगी को बाहर निकालता है। इस Hair Growth टॉनिक को थोड़ा-थोड़ा लेते जाइए और जड़ों पर लगाइए। नहीं टाइम मिला आपको बनाने का, AloeVera को पीस कर पीसने का, छानने का, तो डायरेक्ट एक पत्ती को लीजिए। देखिए मेरी बेटी कितने अच्छे से आपको एक साइड अभी लगाकर दिखा रही है ताकि आप अंतर समझ सकें। ये पूरा जेल पूरे लंबाई पर भी लगाइए, जड़ों पर भी लगाए, लंबाई पर भी। इससे आपके रूखे सूखे बेजान बाल जो हैं उनमें भी शाइन आ जाएगी। सभी उम्र वाले लगाएं, कम उम्र से ही बच्चों के बालों की केयर करना स्टार्ट करेंगे ना, तो लंबे समय तक आपके बाल हेल्दी रहेंगे। पूरी लंबाई पर लगाकर आधे घंटे रखना है इसे, और लेडीज़ जेंट्स सभी लगाएं, मेल फीमेल सभी लगाएं, ताकि बाल सभी, सभी की चाहत होती है बाल अच्छे हों। और ये जो मैंने करी लीव्स AloeVera को ब्लेंड किया है, जो टॉनिक बनाया है, इसे रुई की सहायता से पूरी जड़ों पर लगाइए। बालों की जड़ें मजबूत होंगी ना, तो एक दिन में जो चालीस पचास बाल टूट कर गिरते हैं उनका टूटना रुकेगा और बालों में जान आ जाएगी।
थोड़ा थोड़ा इस टॉनिक को देखिए लेती जा रही मेरी बेटी और अपनी स्कैल्प पर लगाती जा रही है। हल्का सा दबाएं, प्रेस करें ताकि सारी रूट्स को इतना अच्छा पोषण, नरिशमेंट मिल सके। दोस्तों, बालों की जितनी अच्छी केयर करेंगे ना, आपके बाल लंबे समय तक अच्छे रहेंगे। हम लोग बालों की केयर नहीं करते, तेल नहीं लगाते। वीक में दो बार बालों में तेल लगाएं, करी लीव्स को खाना स्टार्ट करें, आंवला खाना स्टार्ट करें और मैंने जो इतने सारे Hair Growth टॉनिक बना बताए हैं, rice water, fenugreek water, curry leaves और AloeVera का ये growth tonic, Hair Growth tonic सभी लगाएं। साथ ही मुझे एक कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों कि मेरे इस वीडियो को आप दुनिया की किस जगह से बैठकर देख रहे हैं। कमेंट में आप अपना नाम लिखिए और उस जगह का भी नाम लिखिए ताकि अगले वीडियो में मैं आपका नाम अनाउंस कर सकूं, आपको thanks बोल सकूं मेरा वीडियो देखने के लिए। तो रेमेडी को ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर दीजिएगा दोस्तों। साथ ही साथ Tips Theatre चैनल पर पहली बार आए हैं ना दोस्तों, तो Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाएं। मेरी रेमेडी को ट्राई ज़रूर करें, आपको रिजल्ट यहाँ पर हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है। इस AloeVera को आप सिरे से लेकर छोर तक ज़रूर लगाइए।